बेह मते ने जेडे बैके शिक्वा करन मुकदरां दा उगणवाले उगपेंदे ने सीना पाड के पथरां दा मंजल दे मत्थे उत्ते तक्ती लगदी उना दी जेडे करूं बना के तुर दे नक्षा अपनी सफरां दा बाबा नजमी इनका नाम बश्षी हुसाइन था और सब्सक्राइब में पाकिस्तान जले गए थे और बहुत अब जब शुरू है तो जैसे जैसे बड़े सब्सक्राइब करें तब तो मैंट्रिक की भी बहुत मैं बोलूं की वैलियू थी उस चाहिए उसके बाद यह किसी जिसे में बोलूं देहाडी दाग बोते हैं हम पर नजाबी में उसे कि उनको पहले बोला गया कि हाएक आप चोटी सी क्लेरिकल जॉब करोगे तो इन्होंने हमी भरी तो इनको बात में आपकी क्रेटिविटी देखकर छे महीं नहीं पहले पहले नहीं क्लेरिकल जॉब करी उसके बाद यह साड़े छे साथ साल तक फिल्में बनाते रहे पंजाब प्रोड्यूसर काम कर रहा है वो भी पिच्चास में यह मैं इनका सफर बता रहा हूं शायरी लिखने से पहले तो बस जब में से किसी को कीड़ा जगता है कहीं से कि आपको कहां से शुरुआ तो यह बताते हैं कि 12-15 साल की एज में कोई शायर था जो इनके घर में बहुत प सब्सक्राइब कर दो हम इनको लगता है कि मेरे को लिखना चलिए अट्रहा बीस साल में यह जैसे हमें बोलने के रिलीजियस कुछ लिखना सिख्वात इस अगर मैं रमायन की बात कर रहे हैं तो हम ठोड़ा सा समझने की कोशश करते हैं कहां क्या कर लिए लिखने शुरू क का तक बॉल तक बॉलताओं की एंगल यहां शुदू होता है कि यह लाहॉर किरा कि करांची में चले गए जब ही कराची में बसे तो वहां पर जज्यादा शायरते वो उर्दू डॉमिनेंट शायरी चलते थे अपने हभीब जालिब का नाम सुना होगा तो वहां पर तब हभीब जालिब साथ थे और कुछ और लोग चुनिंदा लोग पंजाबी में शायरी करते थे यह आदमी इकलौते वहां ऐसे थे जो जाकर मुशायरे में पहली बार पं से मैं बोलता हूं कि पंचर लगाते हैं किसी की घाड़ी दोना किसी का पंचर लगाना है सब कुछ एक इतने जादा गरीबी के दौर से गुजरे और उस वक्त जो मैंने आपको पहली दो लाईने अभी पढ़के सुनाई पहला एक शेह सुनाए कि जो बेहिंते में जेड़ पढ़ा पढ़ा था वो भी पंचाबी मुशाय है तो यह उस वक्त यह चीज़ बताते हैं कि यह आदमी सड़क पे एक दिन की दिहारी कर रहे हैं और उनके नाम के बड़े बड़े पोश्चर और फ्रिक्स चपके जा रही है तो जो लोग इनके साथ काम कर रहे थे वो कह र पाया है अभी तक उसने मेरे को यह सिखाया है कि अपना हख कैसे मांगते हैं और अगर थोड़े से भी फ्रिमों सो जाते हैं तो आप पैसे के लिए शायरी मगते लिए जिस चीज़से में बहुत इनके लिए कि ऐसा नहीं कि कल को आपको को बलाएगी हां मेरे को यह मेरी सी करना और मजदूरों की हक में बोलना मेरा एक फजर और यह तरेड यूनियन के साथ बैठने लगे ट्रेड यूनियन और जितने भी तब मैं बोलूं कि उनके मुशारे होते थे उसमें बढ़ते थे तो उन्होंने इसके लिए काफी कुछ लिखा है उसमें से आपको कुछ प कर खांदे नहीं मजदूर जिस तर्थी ते रज्वां टुपकर खांदे नहीं मजदूर उस तर्थी दे हाकम कुद दे उस दे हाकम सूझ तब एक बिल्कुल डिरेक्ट पिन पॉइंट ऐसा नहीं कि कुछ घुमाफिरा के लिखा गया है मेरे वांगु चार दे हाडे पठी पठी कोल खलो पठी जिसको आप बेकरी बोलते होगी मेरे वांगु चार दे हाडे पठी कोल खलो मुल्ला फेर विखामी मैंनों अपने चेरे दाने तो वह जितने भी आसपेक्ट ऐसे हैं कि हाँ आप एक सुपिरेंटी कंप्लेक्स लेकर आना चाहते तो इसके बहुत ही ज चन्ना चूरी नाल मेरे हक्ती चाले पए मजदूरी नाल फिर वी नहीं उपर या चन्ना चूरी नाल कुशिया नाल ने चड़ी अपनी जम्मंतों तेरे शर्च आया हां मजबूरी नाल यह उन्होंने कराची को सामने रखे लिगी थी कि मेरे नालों पहजा पुत है से कराची आरहां और मेरे को अपनी जनम उम्मी चोड़नी पड़ रही है खाने के लिए इसके पीछे यह रीजन है कि आप लेबरर्स को जितना उनकी डेली रूटीन वेजिए आप उनको बिल्कुल भी नहीं देते हो उसी ताइप का शायर अभी तक पाकिस्टान में लोग सब्सक्राइब करने वाला शायर है और इसी तरह इनका जो सफर आगे चलता है उसके बात जैसे ही कुछ फेमस हो गया तो मैं यह बोलूँगा इनको फिर पंजाब में बुलाया गया तो इनको चड़दे पंजाब में इसको बोलूँगा कि हमारा जो पाकिस्तान का इसे माना जाता है तो इनको चाड़दे पंजाब में जैसे मैं बुलना तो बुलाया गया दो अध़ नाइटी नाइटी तू और तब यह बताते हैं कि जैसे लिप्पी का डिफरेंस है अगर आप देखो तो शामुखी हमारे पाकिस्तान पंजाब में है और गुर्मुखी यह मिली बताते हैं कि एक गुर्बजन सिंग नाम के चोड़ा सा शहर है पंजाब में रिफाकी से यह बताते हैं कि मेरेवापी यह वापिस सते आते हम पंजाबी सब्सक्राइन वों हम्यें सब्सक्राइब फिर श्रौज विए गिफ्ष और नीए से लिए इंडिया इंडि पंजाबी शाहले ऐख गुर्मुकी का कैदा बाबा नजमी को गिफ्ट में दिए तो जब यह लहाओर वापस आता है तो यह बताते हैं और इनका जो पंजाबी भाशा के प्रती लगावे मैं कुछ कभी ताइं सुनाता हूं उसमें आपको साफ जाहिर होता है कि यह कभी ऐसे शायर नहीं रहे कि मेरे को हिंदियां उर्दू में बहुत पॉपलरीटी भी यह फॉर्स लैंगेज है जैसे सिंदी में बोलता हूं सिं पंजाबी में घुला हूँ एक पार्ट है जिंदी लिए तो यह कराची संद में आता था वहां पुर्दू डॉमिनेस में आपको पहले बिदा लेकिन यह सारी डॉमिनेस को चेंज करते हूए इन्होंने पंजाबी में लिखना शुरू कर दिया था तो पंजाबी के लिए पंजाबी पढ़ने के लिए किसी को प्रिरित करने वाला को शायर अगर पंजाब में वो बाबा नजमी है आज के जमने तो यह कहते हैं कि अखरां विच समंदर रखां मैं बाल पंजाबी का चाखडांदे विच रख दता है दीवा बाल पंजाबी का लोगी मंग मंगा के बोहल बना के बैगे ने माफ करना लेकिन यह उन्होंने जो उड़्दू शेत में आई हिंदी जैसे रही या संस्क्रिच से कुछ भी वहाल हुआ तो उन्होंने इस चीज़ के लिए लिखाए कि लोगी मंग मंगा के अपना बोहल बना के बैगे ने असीता मिटी करदता है स सोना गाल पंजाबी जेड़े आखन विच पंजाबी वहसत नहीं तहजीद नहीं पढ़के वेखन वारस बुल्दा बाहू दाल पंजाबी जेड़ा इन्हीं प्यार करें मंदा मास्क वा दिन लाए जेड़ा इन्हीं प्यार करें कोई भी जबरन कर नहीं सकता विंगावाल पंजाबी तो यह नहीं पंजाबीयों पर यह पूरी मैं बुलूंगा गजल में उसके बाद यह सेकंड जीज में इसमें आते हैं कि पंजाब में एक बार ऐसा वाक्या कि मैंने यह भारत की पहली एसी स्टेट देखी है जिसमें आपको अपनी रीजनल लेंगज बोलने पर जुर्माना लगता है क्योंकि पंजाब के कुछ स्कूल सैसे हो गए थे आप पंजाबी में बात नहीं कर सकते हैं अगर पंजाबी में बात करेंगे तो वह इस चीज को आगे रखते हैं कि मैंने ऐसी धर्ती को देखा है जहां अपनी मां बोली बोलने पर बच्चों को शुर्माना लगता है तो वह इस चीज को कार्प करते वे बाबा नजमी यह लिखते हैं कि वारस बुले वर्गे बैठे हंस विसार पंजाबी में किस तरह आखा मां बोली द पंजाबी बाला दे मूं अंदर जेडे अक्कर चोगे वांगु देंग दे संग ओदे बदले फड़ फड़ उबड तोन दे यार पंजाबी ने कि पहले जो हमारे बाप दादा थे वहां में बहुत एक एक शक्त प्यार से सिखा दे इस तो प्रनांस कैसे करना इसको बोलना लेकिन आजकर पंजाबी के नाम पर अगर मैं बोलें तो उड़ता पंजाब और गालियां जादा सिखाई जाती हैं रादर देन हमारा जो वाट पंजाबी एक चलिए अचन चेती वी ना मेरे मेरे मत्ते उनना जेडे वी इस तर्थी पे बदबूदार पंजाबी में ओदर लामा दिलनों दुनिया केंदी जिदधर जिद्धर जदर जान दे मेरे बाकिरदार पंजाबी में कंडे कदे न करन अलगन रभा मैदाने विच उनना जेडी अपनी मां बोली दे खितमत गार पंजाबी में आपनी बोलन यह बहुत अच्छी लाइन जो मेरी पसंदिदा लाइन अपनी बोली बोले साज इनादा को टुदा यह बहुत जादा कल्चर फैला हुए कि मैं यहां की भी बात करूंगा कि अगर कंड़ा में बात करें हमें बात काम्लेक्स फीज होता है ठीक है अब आपस में दो लोग बात कर रहे हैं हम उससे परिशान है लेकन कभी आप ने इस चीज़ को अपने अंगल से सोचोंगी हम जब बहुत बिहार की या पंजाब की ने हरी हम दोग बात कर रहे हैं उसमें उस आदमी को कुछ समझा रहा है नहीं आरा वह आप उसको यह उस सब्रक्रा बीक करने तो आपको इससे अच्छा इससे बहतर है कि आपको मर जाना चाहिए तो यह चीज उन्होंने लिखी और पंजाबी के दिन में एक दर चीज और लिखें है कि सूरत आप कि अब दा मैं बूहाद पूल के रिकांगा बहुत बहुत प्यारा सशेर कि अब दा मैं बूहाद के रिकांगा रब दे नाल पंजाबी बोल टो एक और चीज और पुच्छा करके मैं जांते जांते पुझाबी दा उत्षा सब्सक्राइब। उस विए उन्हां चप्रपद्स जान साफिम्स सब्सक्राइब खरो आप इख आप जो फर्स्ट जो इनकी किताब आई थी अक्रामित समंदर उसका जो प्रीफियर्स जिसे आप बोलते हैं वो लिखा गया था हभीब जलाब जो आदमी थे उनकी दरफ लिखा गया था और और हां इनका सबसे मज़दार रेंगल रहा है कि अब बाक बढ़ बोले हैं पाकिस्तान की हुकूमत की दो एक यह मैं बोलूं कि इनने पीपल पार्टी आप जो पाकिस्तान ने वह जाइन करी जो प्च्छे साल उसमें रहे लेकिन जो डिफ्रेंसिस हुए उसकी वज़ा स जबनल जी लम्में डेरे ला ना लैना जबनल जी गांद मुका के करदी चाबी मोड देओ करनु जप्फा पाना लैना जबनल जी गित्मियां ने बंदू का अपने दुश्मना ली साडे वालक माना लैना रुपए आटा सेर रोटी-रोटी करी जंगेर हाय हाय लोको चूठ यह उन्होंने नवाज शरीफ के लिए का था जबकि वो एक उससे बहुत लगाव कर देना नवाज शरीफ के पॉले जब आये तो बैनदीर भुट्टो थी तो उन्होंने क्या करा कि 6 रुपए से बढ़ाकर 7 रुपए आटा कर लिए उनके बेटे का नाम बिलावल है उसको कि इस कविता में घसी था कि बोले कि बीबी रानी बढ़ाहने आटा सातर रुपए से मेरा वंगू जेर देहाडी राजा पिछे करे देहाडी सेबां बदलन लब्बे बेर सेबां बदले लबन बेर आटा लैंड बिलावल जावे नंगे पैडी सर्दा आवे तेरे बच्च अगे पिछे ने रख वाले और आमंगान लगे टेप बीबी रानी बढ़ाहनी तो यह उन्होंने एक बैनेजीर भूट्टों को चैलेंज करते हुए यह कविता लिखी थी और इसके बाद मैं को यह बताना जाए हूं कि एक बड़ा लेटेश उनका बहुत जो जिस्टिक आ हां तो अभी उनका जो लेटर इंडर्विवेंट में बोला कि एक बाबा बुले शाह साथ कि किसी तरीके से याद दिलवाता है मेरे को तो वो कहते है कि अगर मेरे सामने नरंदर मोदी और नवाज शरीफ या कोई भी जो आज के पाकिस्तान के उनको पिठाया जाए तो मैं तूँ क्यों टावें मैं क्यों तोड़ा मंदर ने आजा दो में बैके पढ़िये इक दूजे दे अंदर मोदी शदिया वांगू अज वी कुझ नहीं जाना मस्जिद मंदर दा लहूत तेरा मेरा लगना तेरे मेरे खंजर मोदी रब करें तूम मंदिर वांगू वेखें मे दूब्बे विच समंदर बेडे सातों हले निकले नहीं वेखो टोल वजाके चले फूलन ओदे अंबर में कदे कदे ता एहो जैवी हरकत बंदा करदा आए अपना मून लुकाना ओखा हो जांदा असान नहीं ओना बाबा तेरे मुड़के मेला वेखन लई शकलावेक के दिन दिन वरतावे तेरे दंगर तो यह मैं बोल रहे हैं कि कई कभार यह भी होता है अगर आप मैं इसे नहीं पोट करूंगा किसी भी रिलीजिस जगां पर ज कि आपका पहरावा क्या है उस हिसाब से आपको प्रशाद दिया जाता है जो मैंने अपनी तीन चार तरीके में देखा कि जैसे आप लंगर बरताते हैं एक सलीका ही अलग होता है एक दूसरे आदमी को लंगर बताने का जिसकी जिसने कपड़े अच्छे से नहीं पहन रिख पाकिस्तान पंजाब में जो उनके एजुकेशन मनेश्चर होए थे उन्होंने पंजाबी के बारे में बहुत कुछ बुरा बला बोल ले था तो उन्होंने उसके जवाब में भी उसको बुच सुनाया कि अपने मूनु डखकाला ओशी देशा शी देशा इस नेम आप दिख पंजाबी से बेहत प्यार करने वाला शक्स हो तो पाकिस्तान पंजाब के शायर होने के बाव जूद एक जगह मूगा करके पंजाबी तो वहां पर इनका श्चैचू लगवाया गया तो वह असी मुझाग में बोलते हैं कि श्चैचू उनका लिगवाया जाता है जो लोग मर जाते हैं लेकिन मेरे को मैं इसको समान की तरह लोगा एक बेस्ती की तरह मेरा मेरे जनम मैं जी रहा हूं अभी तक तबी एक शेचू मेरे नाम का लगा दिया गया तो मतलब अगर आप एक अवर आल देखें तो यह अभी तक पूरी दुनिया गूंग को उसमें पंजाब का जो भी है आज तक जितने भी किताबें रसाले सब को छपा है मैं उसकी एक बड़ी सारी लाइब्रेरी बनाकर और उसका कोई बिना चार्ज के अपने बच्चों को देखा जाना जाता हूं कि वह पूरे पंजाब को इस लिट्रेजर से रूबरू करना से तो यह थे बाब कि शपाउएवदेर वह वह थे यह विएफा की किताबू जादारी बनाकर द़को कर दो